To our channel Current Affair Updated. This is dewashishawasthi. Uh, देखिए आज जो हम लेक्चर डिस्कस करने वाले हैं that is about MCQ questions, और आज एमसीक्यू क्वेश्चंस हमारा टॉपिक होने वाला है that is ancient history. Okay, so ancient history एक डिफिकल्ट सब्जेक्ट होता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट लोगों को पढ़ने में भी लगता है, बट आप आज हमारे एमसीक्यू क्वेश्चंस देखिएगा, आपको पता चल जाएगा किस तरह आपको पढ़ाई करनी चाहिए। ओके, क्वेश्चंस देखना बहुत जरूरी होता है, सिर्फ आप पढ़ते रहेंगे और क्वेश्चंस नहीं देखेंगे तो आपको एग्जाम में बहुत दिक्कतें आएंगी। ओके, ये लेक्चर नंबर 94 है, याद है कि मतलब प्रीवियस में 93 लेक्चर्स बना चुका हूँ, तो एक बार जरूर प्रीवियस लेक्चर भी देखिए, इंडिविजुअल टॉपिक्स के हैं, सब्जेक्ट्स के हैं, तो आपको बहुत हेल्प करेंगे। ओके, बट लोग के दिमाग में होगा सर कि हमें, अ, पढ़ाई भी करनी है, मतलब कहाँ से हम पढ़ें ये सब चीज़ें, ANCIENT HISTORY या इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स हमें पढ़ने, तो उसके लिए आप मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें, dewashish classes, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहाँ पर आपको मेरे लेक्चर्स प्लस नोट्स दोनों ही अवेलेबल हो जाएंगे। मैं एक एग्जांपल आपको बता देता हूँ। देखिए अभी मैंने एक कोर्स लॉन्च किया है that is UPSC prelims, आपको पता होगा 2022 में आ रहा है, रिमेंबर, जहां पर आपको हम क्रैश कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। ओके, तो यहां पर आपको रिकॉर्डेड और लाइव लेक्चर्स दोनों प्रोवाइड किए जाएंगे, प्लस अपडेटेड नोट्स भी रहेंगे। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ, आप मेरे एप्लीकेशन को ओपन करिए, वहां पर आप मेरे UPSC prelims crash course को ओपन कर लेंगे। ओके, जब आप ओपन करेंगे वहां पर तो देखिए वहां पर आपको उस क्रैश कोर्स प्रीलिम्स 2022 में आपको इस तरह कंटेंट में आप क्लिक करेंगे तो देखिए जनरल स्टडीज, सी सैट दोनों के अलग-अलग कंटेंट है, प्लस नोट्स की पीडीएफ अलग दी हुई है। नोट्स को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, याद रखिएगा। तो अगर आप जनरल स्टडीज में क्लिक करेंगे देखिए current affairs, everything, polity, geography, history, economics, environment, general science, इसके इंडिविजुअल प्रॉपरली एक एक, अ, सिलेबस को प्रॉपरली कंप्लीट किया है। और इन्हीं के आपको नोट्स भी उसी के नीचे मैंने बताया आपको नोट्स भी, सारी फाइल्स भी जो है वो भी हमने अपलोड कर दी है। तो एक बार क्रैश कोर्स जरूर देख लें, आपको हेल्प करेगा। ठीक है, अदर सब्जेक्ट्स को भी आप देखना चाहते हैं तो वो भी आप विजिट कर सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ANCIENT HISTORY के जो एमसीक्यू क्वेश्चन हैं वो इंटरेस्टिंग क्यों हैं। मैं आपको बता दूं लेक्चर को एंड तक जरूर देखना आप, क्योंकि आपको ये समझ में आएगा क्वेश्चंस जो आप पढ़ रहे हैं उसको क्वेश्चन किस तरह फ्रेम किए जाते हैं। Okay, so let's start with the first question. देखिए पहला क्वेश्चन जो आपके सामने है, uh, that is, uh, easy but interesting question. देखिए पतंजलि की हम बात करते हैं, a notable, uh, grammar who wrote the Mahabhashya, याद रखिएगा। तो बड़ी important ग्रामर लिखी, इसका नाम है महाभाष्य, रिमेंबर। ठीक है, तो पूछा गया है उस टाइम पे किसके कंटेम्प्ररी थे, मतलब उस टाइम पे कौन रूल कर रहा था ऐसा आप कह सकते हैं, इनमें से किसके वो कंटेम्प्ररी थे, that is Patanjali, remember. ठीक है, ऑप्शन है, कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है ये किसने लिखी हुई है, याद रखिएगा, तो आंसर याद रखना है आपको। क्वेश्चन यहां पर है कंटेम्प्ररी कौन है, थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन हो गया, बट ये क्वेश्चन भी एक बनता है तो उसको भी नोट डाउन कर लें। ओके, ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं, आपको करेक्ट आंसर मार्क करना है। ओके, अ, बहुत फेमस, अ, रूलर है, याद रखिएगा। अ, इसका करेक्ट आंसर है that is option number A, Pushyamitra Shunga, याद रखिए पुष्यमित्र शुंगा इसका करेक्ट आंसर है। But Pushyamitra Shunga of course Shunga dynasty थे, उसके फाउंडर हैं, ठीक है। बट मेरा क्वेश्चन एक और है, ये पुष्यमित्र शुंगा जो है, याद रखिए जिन्होंने शुंगा डायनेस्टी को फॉर्म किया, किस डायनेस्टी को हटा के इन्होंने अपनी शुंगा डायनेस्टी फॉर्म की, तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए किस डायनेस्टी को उन्होंने हटा के अपनी डायनेस्टी बनाई थी। Okay, this is also very important question. तो याद रखिए उस टाइम पे कंटेम्प्रेरी जो थे वो शुंगा डायनेस्टी, तो शुंगा डायनेस्टी में कौन थे, पुष्यमित्र शुंगा थे, वो उस टाइम पे कंटेम्प्ररी थे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन याद रखिएगा किसको हटाया था, ये भी बहुत important है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड, बड़ा important है। कभी भी हम संगम पीरियड की बात करें, याद रखिएगा, तो आ, हमारे सामने तीन important आपने रूलर सुने होंगे, चोलास के, चेरास के, पांड्यास के, ओके, बहुत फेमस है, ठीक है, चोला, चेरा और पांड्या, रिमेंबर। तो क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है the three crowned kings, of course, uh, that is the Cheras, the Cholas and the Pandyas, remember, are known which of the following term in Sangam text, remember. तो संगम टेक्स्ट में, टेक्स्ट में ये तीन क्राउन किंग्स को किस नाम से जाना जाता था? तो this is very interesting question, okay. ये क्वेश्चन आपको एनसीईआरटीज में, तमिल के भी एनसीईआरटी में, मतलब हर जगह आपको ये क्वेश्चन <coughs> मिलेगा, रिमेंबर। आपके सामने चार ऑप्शन है। ये UPSC में ऐसे क्वेश्चन आने के चांसेस सबसे ज्यादा है, state pcs भी ऐसे क्वेश्चंस कवर कर सकता है, ओके। अब आपने टर्म नहीं सुना होगा, देखिए बिल्कुल ही आप ब्लैंक हो जाते हैं ऐसे क्वेश्चंस को देखिए, क्योंकि अगर याद है तो आंसर बनेगा, नहीं याद है तो नहीं बनेगा। ऑफकोर्स तुरंत अपने संगम एज के जहां भी आपने नोट्स बनाए होंगे तुरंत अपडेट कर लीजिए। Correct answer option number A है, याद रखिएगा। मुविंदर जो है उस वो टर्म है that is use for three crown kings. तो पूछा जाता है मुविंदर थ्री क्राउन किंग्स, कौन से थ्री क्राउन किंग्स की बात करता है, तो ये भी याद रखना है, पांड्यास, चेरास एंड चोलास। तो बहुत फेमस है, ठीक है, इनके बारे में मैंने पढ़ाया भी हुआ है, आपको पता होना चाहिए, ओके। नहीं पता था तो नोट्स में अपडेट करिए। Correct answer option number A है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, बहुत फेमस इजी क्वेश्चन मैंने पूछा है, त्रिरत्न ऑफ जैनिज्म, ओके, बहुत फेमस है त्रिरत्न ऑफ जैनिज्म। मैंने पूछा कौन सा त्रिरत्न नहीं है। अब ये देखिए right faith, right knowledge, right conduct, right livelihood, okay. अब बुद्धिज्म और जैनिज्म आपने पढ़ा होगा तो ऑफकोर्स वहां पे भी एट फोल्ड पाथ पढ़ा होगा बुद्धिज्म में, तो कंफ्यूज हो जाते हैं हम कि एक्चुअली वहां पे भी पढ़ा है, अब इनमें से कौन सा नहीं है, कैसे याद करें। तो इसको प्लीज एक बार गो थ्रू करिए, त्रिरत्न ऑफ जैनिज्म याद होना चाहिए। मैंने शॉर्ट फॉर्म बताया था केएफसी याद कर लेना आप, ठीक है, है ना, केएफसी के नाम से आंसर आ जाएगा। तो नॉलेज है, फेथ है और कंडक्ट है, तीनों है त्रिरत्न। तो क्या बचा, राइट लाइवलीहुड। बट जब ये क्वेश्चन आता है तो यहां पे तो करेक्ट आंसर डी है, बट आता है तो हमें क्या एट फोल्ड पाथ भी याद आ जाते हैं। मैं सही बता रहा हूँ, लोग इमेजिन कर भी रहे होंगे, हाँ सर हम एट फोल्ड पाथ वगैरह सब हमारे दिमाग में आ जाता है, रिमेंबर, और अब कंफ्यूज जाते हैं। इसलिए एक बार गो थ्रू जरूर करो, important है। क्वेश्चन इस तरह फ्रेम किए जाएंगे जो कि ईजी क्वेश्चन होगा, जिससे भी फैक्चुअल याद कर रखो तुरंत आंसर लगा देगा। Correct answer option number D है, that is right livelihood, remember. और ये मैंने तीनों रत्न यहाँ पर आपके जो है त्रिरत्न of three gems of Jainism mention कर दिए, ओके। वैसे मैंने जैनिज्म वगैरह सब पढ़ा रखा है, इवन मैंने थिंकर्स में भी जैनिज्म में ही पढ़ाई हुई है चीजें, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आते हैं। This is also very interesting question, question आने के चांसेस बहुत ज्यादा उपनिषद से, रिमेंबर। तो क्वेश्चन उपनिषद के रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट है। The literal meaning of Upanishad का लिटरल मीनिंग है do sit near, ठीक है, पास में बैठना एक तरीके से, ओके। सेकंड स्टेटमेंट है Upanishad describe the discussion between the disciple and the guru, okay. Guru और डिसिपल के बीच में डिस्कशन जो है वो उपनिषद डिफाइन करता है। आपको करेक्ट आंसर बताना है। बहुत फेमस है उपनिषद, आपको पता होना चाहिए उपनिषद क्या होता है। जिसको नहीं पता कोई बात नहीं, मैंने तो ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, एक बहुत important आदि शंकराचार्य जी के बारे में पढ़ाया हुआ है थिंकर्स में, रिमेंबर वहाँ मैंने उपनिषद के बारे में भी बताया हुआ था। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर तो ऑप्शन नंबर ए है, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। देखिए उपनिषद का मतलब होता है पास में बैठना, और पास में किस तरह बैठना है, देखिए गुरु यहाँ बैठे रहेंगे रिमेंबर, उनके आसपास क्या रहेंगे रिमेंबर, जो उनके शिष्य हैं वो बैठेंगे और उनके बीच में डायलॉग्स होंगे रिमेंबर, सिंपल डायलॉग्स होंगे between guru and his disciple के बीच में डायलॉग्स होंगे रिमेंबर, ठीक है। और जो डायलॉग्स होंगे उस वही चीज उपनिषद में लिखी हुई है, याद रखिए। तो उपनिषद एक बुक है, कंफ्यूज नहीं होना। तो यार उपनिषद का मतलब था टू सिट नियर, और यहाँ पर डिस्कशन होता है बिटवीन द गुरु और डिसिपल रिमेंबर, ठीक है। अब आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है ये जो उपनिषद की स्टडी, मैं अगर आप स्कूल ऑफ फिलोसफी पढ़ेंगे, हिंदुज्म स्कूल ऑफ फिलोसफी पढ़ेंगे तो six school of philosophy mention है रिमेंबर, ठीक है। उस सिक्स स्कूल ऑफ फिलोसफी ने, एक स्कूल ऑफ फिलोसफी ने उपनिषद को स्टडी किया है रिमेंबर। तो आपको मुझे बताना है कौन सी स्कूल ऑफ फिलोसफी ने उपनिषद की स्टडी की है। This is very interesting question, एक बार जरूर बताइएगा। मैंने हिंट भी दी, आदि शंकराचार्य जी का नाम लिया, शायद आप सोच सकते हैं रिमेंबर। तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए है, बोथ वन एंड टू रिमेंबर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, next question number fifth. This is a very interesting question. इससे क्वेश्चन हर state pcs में, यूपीएससी ऐसे एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है, ओके। तो इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ये क्वेश्चन आप डन मानिए एग्जाम में आएगा। क्वेश्चन है कौन सी लेक सिचुएटेड है गिरनार माउंटेन में, Girnar mountains are also very famous, ठीक है। वाज रेनोवेटेड बाय स्कंदगुप्त, ठीक है, बड़े फेमस रूलर हैं स्कंदगुप्त रिमेंबर, उन्होंने रेनोवेट किया था। ऑप्शंस आपके सामने हैं रिमेंबर, है ना। आपके पास फतेह सागर लेक है, चिल्का लेक है, बिरनाग लेक है, सुदर्शन लेक है। करेक्ट आंसर बताना है। ये लेक्स भी बहुत फेमस है रिमेंबर। तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा important है, अलग-अलग घुमा के क्वेश्चन आते हैं रिमेंबर, ठीक है। जिसको पता होगा आई थिंक आंसर मार्क कर दिया होगा, नहीं पता होगा तो मैं आपको बता देता हूं उसका करेक्ट आंसर क्या है। इसको नोट्स में अपडेट करिए। करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, that is Sudarshan lake, located in Gujarat remember, ठीक है। और एक इंस्क्रिप्शन है आपको याद रखना है, जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन याद रखिएगा। तो जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन जो है उसमें सुदर्शन लेक के बारे में मेंशन है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा था, जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में कौन सी लेक, कौन सी लेक के बारे में मेंशन है, दैट इज सुदर्शन लेक। तो इसका आंसर ये भी हुआ। अब ये सुदर्शन लेक जो है अगर आप देखेंगे वाटर मैनेजमेंट के लिए बनी हुई है गुजरात में, ओके। इसको एक्चुअली याद रखना आपको दो बार रेनोवेट किया गया है, ओके। तो ये भी आपको याद रखना है कि कितने बार रिनोवेट किया, दो बार, ओके। एक बार रिनोवेशन किया है किसने, स्कंदगुप्त ने, जो मैंने क्वेश्चन पूछा बिल्कुल इन्होंने रिनोवेशन किया है। एक बार एक और रूलर थे, ठीक है, मैं आपसे होमवर्क दे रहा हूं, आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौन, मतलब इन्होंने तो सेकंड टाइम रिनोवेट किया है, फर्स्ट टाइम किसी और ने इस, इस, इस सुदर्शन लेक को रिनोवेट किया, वो भी आप बताइएगा, बहुत फेमस है। पूछा था जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में किस लेक के बारे में मेंशन है, आंसर है सुदर्शन लेक। किन लोगों ने रिनोवेट किया है, एक तो मैंने बता दिया स्कंदगुप्त, दूसरा आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, बहुत important रूलर्स है, ओके। और गुजरात में लेक लोकेटेड है, ओके। तो ऑफकोर्स गिरनार माउंटेन भी आपको समझ में आ रहा है गुजरात में ही है, बिल्कुल सही है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है। ये क्वेश्चन मैंने बता दिए हैं, कमेंट में जरूर कमेंट करें, बहुत important क्वेश्चन है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इजी है बट थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं कुछ लोग। मैंने तीन लोग के बारे में पूछा है, important ट्रेवलर्स है, मेगस्थनीज, फाहिन और यूनसांग, शायद आपने बहुत सुना होगा इनके बारे में। ओके, क्वेश्चन ये है, ये तीनों रूलर को अरेंज करना है कि सबसे पहले कौन आया, उसके बाद कौन आया, करेक्ट सीक्वेंस में। तो इजी हो जाता है आई थिंक, आप अरेंज कर सकते हो ऑप्शंस आपके सामने और ऑप्शन सेट करके सबको पता होगा इन तीनों में मेगस्थनीज जो थे सबसे पहले आए थे, रिमेंबर। तो वन सबसे पहले, इसका मतलब ये दोनों ऑप्शन तो कट हो जाते हैं, बी और डी। ए और सी में हम पहुँच जाते हैं, करेक्ट आंसर क्या होगा। अब यहाँ पे कंफ्यूजन है, यूनसांग पहले है कि फाहिन पहले है। अब ये आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो अप्रॉक्सीमेशन पता होगा, वो भी नहीं पता है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, अगली बार से याद रखना। करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, फर्स्ट है मेगस्थनीज, सेकंड है फाहिन और थर्ड है यूनसांग। अब तो सर टाइम पीरियड क्या है, तो चलिए मैं आपको टाइम पीरियड बता देता हूँ। Megasthenes around fourth century BC, Fahien 400 AD remember, और यूनसांग की बात करें तो 632 एडी। तो आपको याद रखना है, यूनसांग मैंने बताया भी था, एच से यूनसांग, एच से हर्षवर्धन, रिमेंबर। तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, ठीक है। फाहिन किसके टाइम पर आए थे ये भी आप सोच सकते हैं, किसके टाइम पर, बहुत फेमस रूलर है, रिमेंबर। मेगस्थनीज का भी बहुत important मैंने बताया हुआ है ये सब चीजें। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है। इनकी टाइम पीरियड आपको इस तरह ईजी क्वेश्चन है, बट कभी कभी एग्जाम में कंफ्यूज हो जाते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन, अब हम आते हैं कुछ Current अफेयर्स के क्वेश्चंस पे। रिमेंबर ये मैंने कुछ ANCIENT HISTORY करा दी, अब कुछ मैं Current अफेयर्स के क्वेश्चंस भी डिस्कस करता हूं। ओके, अभी आपने देखा हमारे सामने यूनियन बजट आया 2022। क्वेश्चन डन मानिए, आपके जितने भी एग्जाम होने वाले हैं अभी रिसेंटली, आपको बजट और इकोनॉमिक सर्वे से क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। नहीं पढ़ा है तो यार मेरे लेक्चर देख लो आप, मैंने ऑलरेडी बजट और इकोनॉमिक सर्वे का पूरा लेक्चर पढ़ा दिया है, उससे ही एग्जाम में क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। एक क्वेश्चन मैंने उठाया हुआ देखिए, रैंप प्रोग्राम, सीधे से बोला, अभी न्यूज में है, बजट में अनाउंस किया गया है, किस सेक्टर के लिए रैंप प्रोग्राम, स्पेस टेक्नोलॉजी के लिए, रिसर्च इन मेडिसिन के लिए, rural development, MSME. Direct question है Current अफेयर्स का, पढ़ा होगा बजट तो तुरंत बता देगा कोई, फुल फॉर्म भी मैं इसका बता दूँगा। करेक्ट आंसर है एमएसएमई। 6000 करोड़ बजट में एलोकेट किए गए हैं। रैम्प का फुल फॉर्म से ही आंसर आ जाता है, that is raising and accelerating MSME performance, remember. और कितना सरकार ने 6000 करोड़ नेक्स्ट 5 ईयर से सरकार इसमें एलोकेट कर रही है, रिमेंबर, इस प्रोग्राम के थ्रू। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, रिमेंबर, आंसर आपको डायरेक्ट बताना है, सोचना नहीं है इसके बारे में, ये इजी क्वेश्चन होगा। रैम्प प्रोग्राम आ सकता है एग्जाम में, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन एट्थ में आते हैं, करंट अफेयर क्वेश्चन अभी न्यूज में भी है। Annual status of education report अभी रिसेंटली, अ, कंडक्ट की गई है, ओके, इसको, अ, रिलीज की गई, रिमेंबर। इसको कंडक्ट कौन कराता है? NITI Aayog, ministry of women and child development, NGO Pratham या मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। अब annual status of education, education देखते ही आपके दिमाग में आ रहा होगा सर या तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, या तो लोग सोचोगे सर जनरली REPORTS आपने बताई है नीति आयोग बहुत सारी पब्लिश करता है, या तो नीति आयोग। अगर यही आंसर होता तो मैं क्वेश्चन क्यों पूछता, रिमेंबर। मैं कुछ इसलिए क्वेश्चन लेकर आता हूँ इसमें आप इसको अपडेट करें, मैं अपनी नॉलेज को अपडेट करें। यहां पर आपको इसलिए इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता है क्योंकि इसका आंसर जो है वो है एनजीओ प्रथम। तो पहले तो आप याद कर लो इस क्वेश्चन को, ठीक है, एनजीओ प्रथम। और एनजीओ प्रथम अभी न्यूज में भी था क्योंकि इसको एक बहुत फेमस अवार्ड मिला है। अब ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि एनजीओ जो है जिसका नाम है प्रथम, उसको कौन सा भी इतना फेमस अवार्ड मिला है कि न्यूज में है, ओके। तो ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, उस अवार्ड का नाम कमेंट बॉक्स में बताइए। ये भी क्वेश्चन आ सकता है वो अवार्ड किसको मिला है, रिमेंबर। तो आंसर एनजीओ प्रथम है। और ये रिपोर्ट भी कौन पब्लिश करता है, कंडक्ट कौन कराता है, that is NGO Pratham, remember. अब इसमें क्या होगा, annual status of education report related education होगा, रिमेंबर, ठीक है। चाइल्ड एनरोलमेंट क्या हुआ, बेसिक लर्निंग लेवल क्या हुआ, ये सब चीजों के बारे में बताता है। तो हिंदू में भी रिसेंटली आर्टिकल भी आया हुआ है, वेरी important क्वेश्चन, ओके। तो जरूर इसको आप मुझे पढ़ के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, ये भी अभी न्यूज में है, that is what शिवाय सिद्धि, याद रखिएगा, प्रवेगा, रिमेंबर ये न्यूज में है, ये है क्या, ये ड्रोन के प्रोटोटाइप है, रिमेंबर। पोलर रीजन में एक्सपीडिशन रिलेटेड है, सुपर कंप्यूटर्स हैं, जीएम क्रॉप्स है ऑफ मेज, ओके। डायरेक्ट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पे पूछता है ये न्यूज में है, ये है क्या, state pcs में ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा, सीडीएस असिस्टेंट कमांडेंट, आपके बहुत से एग्जाम से ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा। अभी न्यूज में भी है, आपने सुना भी होगा, मैं तो Current Affairs Updated के मेरे इंस्टाग्राम पेज में ही मैंने डाला था, रिमेंबर, अभी न्यूज में है, ठीक है। करेक्ट आंसर बहुत लोगों ने बता भी दिया होगा, यस, परम कंप्यूटर्स सुने होंगे आपने, सुपर कंप्यूटर्स के बारे में, करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, उसी की सीरीज है, याद रखिए, शिवाय, सिद्धि, प्रवेगा। और रिसेंटली देखिए जो मैंने न्यूज़ में डाला था, मैंने लिख भी दे के रखा है, प-, प-, परम जो सीरीज है सुपर कंप्यूटर्स की, उसी के ही नाम है, रिमेंबर। मैंने ये आर्टिकल डाला था, मेरे तो इंस्टाग्राम के पोस्ट आप देखते रहा करो, रिमेंबर। मैंने पूरा इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की बात की, जिन्होंने कमीशन किया one of the most powerful computer in India, और इसका नाम क्या है, परम, प्रवेगा, रिमेंबर। तो ये न्यूज़ में था, मैंने अपडेट भी किया था, तो उसको भी देखते रहा करो, क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी था। लास्ट क्वेश्चन में आते हैं, important है, UPSC इस तरह क्वेश्चन जरूर पूछता है। मैंने पूछा रिवर सिटी अलायंस, न्यूज में रिवर सिटी अलायंस, क्वेश्चन आएगा रिवर सिटी अलायंस से। दो स्टेटमेंट दे दिए बहुत सिंपल से। ये एक ग्लोबल इनिशिएटिव है, ठीक है, इसको वर्ल्ड बैंक और यूएन वाटर जो है वो चलाते हैं, ठीक है। यहां पर ये ओपन फॉर और रिवर सिटीज, रिवर सिटीज मतलब आपको पता होगा बहुत से बैंक, रिवर्स के बैंक पर सिटीज स्टैब्लिश होती है, तो वो ज्वाइन कर सकती है इस अलायंस को। तो, अ, सेकेंड स्टेटमेंट रिवर सिटीज से है। आप सोच रहे होंगे सर अब ये इंटरनेशनल इनिशिएटिव है कि नहीं, ये कंफ्यूज होंगे, बट बता दूं यस, जो भी रिवर सिटीज है वो इस अलायंस को ज्वाइन कर सकती हैं। यहाँ पर बात किया था सस्टेनेबिलिटी की, रिमेंबर किस तरह हम रिवर्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, सस्टेनेबल यूज कर सकते हैं, ये सब बातें डिस्कशन होता है यहाँ पर, रिमेंबर। तो सेकंड स्टेटमेंट तो सही है। फर्स्ट स्टेटमेंट, क्या ये ग्लोबल इनिशिएटिव है, क्या इसको यूएन, अ, यूनाइटेड वर्ल्ड बैंक के थ्रू कर रहा है? जनरली क्वेश्चन UPSC यहीं पे फंसाता है, याद रखिए ये स्टेटमेंट है रॉन्ग। करेक्ट आंसर है बी ओनली टू ओनली। अब आप सोचोगे सर ये किसका इनिशिएटिव है फिर? मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति आपने सुना होगा, यस, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के साथ ministry of housing and urban affairs, मतलब ये हमारी नेशनल लेवल का हो गया ये तो, रिमेंबर। तो रिवर सिटीज अलायंस जो है ये ministry of Jal Shakti along with ministry of housing and urban affairs का है, रिमेंबर। तो कंफ्यूज नहीं होना है कि वर्ल्ड बैंक और ऐसा करके ऑप्शन दे दे तो आप कंफ्यूज हो जाएं। तो यहाँ पर correct answer option number B था, मैं फर्स्ट ऑप्शन रॉन्ग था। ये मिनिस्ट्रीज याद रखना, हो सकता है यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के साथ मैं मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट लिख दूं तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, तो ये भी आपको याद रखना है, important है। अगर आप चाहेंगे गूगल में डालेंगे तो अभी रिसेंटली न्यूज में क्लिक कर देना, न्यूज में चल रहा है, हिंदू के आर्टिकल में आया, रिमेंबर, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे टेन क्वेश्चन कवर हुए, जिन्होंने एंड तक देखा होगा समझ में आएगा ना क्वेश्चंस किस तरह फ्रेम किए जाते हैं।
ईजी भी होते हैं, डिफिकल्ट भी होते हैं, रिमेंबर, ठीक है। अभी मैंने ईजी और डिफिकल्ट दोनों का मिक्सअप लेके चलता हूँ। आप सोचें सर और क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है हमको, तो UPSC का एग्जाम आ रहा है, आप चाहे तो हमारी प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लें 2022 का, उसके लिए भी ऐप को डाउनलोड करें, तुरंत डाउनलोड कर लो यार, वहां पर आपको ऐप तो डाउनलोड कर सकते हो, उसके लिए कोई चार्जेस नहीं है। रिमेंबर, टेस्ट सीरीज को विजिट करो, थोड़ा बहुत स्पेंडिंग करोगे तो आपको बेनिफिट ही होगा, कोई एग्जाम क्रैक हो जाएगा वो ज़्यादा important है। थोड़ी बहुत स्पेंडिंग के चक्कर में आप ये मत सोचो कि यार फ्री में हर चीज़ मिल जाए। रिमेंबर, इस चक्कर में ये भी हो सकता है कि आपका एग्जाम नहीं क्रैक हो, एक साल की आपकी पूरी मेहनत बर्बाद हो जाए। तो बेटर है प्रिपरेशन कर लो, अच्छे से कर लोगे, एग्जाम भी आपका क्रैक हो जाएगा। रिमेंबर, हम यहाँ पर पर्सनल गाइडेंस भी प्रोवाइड करेंगे, कोई डाउट क्वेरी हो तो। ओके, वीडियो एंड तक देखा, क्वेश्चन समझ में आया, कुछ क्वेश्चंस बने, कुछ सीखा, that is more important. Okay, कुछ आपने अपने नोट्स में अपडेट किया, ये सबसे ज़्यादा important है, ठीक है। तो अगर आप ये काम कर रहे हैं तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, 94 लेक्चर तक पहुंच चुके हैं, बहुत जल्दी हम 100 लेक्चर कंप्लीट कर लेंगे। क्वेश्चंस आते रहेंगे, आपको क्वेश्चंस बनाते रहना है, सॉल्व करते रहना, that is a major initiative. Remember, कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, जो मैंने क्वेश्चंस पूछे हैं वो भी important है, याद रखिएगा, उनको भी कमेंट करें, सर्च आउट करें, फाइंड करें, क्योंकि उससे आपके एक, अ, लेवल आपका डेवलप होता है। ओके, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें, फर्स्ट टाइम चैनल में चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, नोटिफिकेशन का बटन दबा दो, जिसमें आपको हमारे लेक्चर्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती रहे। कोई और आप कुछ सजेशन करना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।